राजनर्तकी कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अवंती तथा कुसुमपुर नगर के अच्छे और निकट संबंध थे। अवंती की राजनर्तकी थी कौमुदी। राजा की आज्ञा का पालन करने का वह कुसुमपुर गई और वहाँ के उत्सवों में नृत्य किया। जब वह अवंती नगर लौट रही थी तब मार्ग मध्य के जंगल में लुटेरों ने उसे अपना बंदी बना लिया। कौमुदी के साथ जो सैनिक थे वे भी लुटेरों के वश हो गए। लुटेरे राजनर्तकी को अपने नायक के पास ले गए। अवंती ने उस नायक से कहा, आपने मुझे क्या समझ रखा है? अवंती की राजनर्तकी हूँ। महाराज को अवश्य ही मालूम हो जाएगा कि आपने मुझे बंदी बनाया है। वे अपनी सेना सहित आएंगे और आप लोगों का सर्वनाश करेंगे। लुटेरे ने उनकी बातों का विश्वास नहीं किया। उन्होंने समझा झूठ बोल रही है, कोई साधारण नागरिक होगी। उनमें से एक ने कहा, तुम और राजनर्तकी? अच्छा हुआ तुमने तो यह नहीं कहा कि मैं ही महारानी हूँ। यह सुनकर सब लोग हंस पड़े। लुटेरों के नायक ने उससे कहा, तुम नाचो और साबित करो कि तुम राजनर्तकी हो। कौमुदी बहुत ही नाराज होती हुई बोली, तुम जैसे जंगली आदमियों के सामने नाचूं? मैं नाचूंगी तो राजदरबार में ही, मेरी जान भी निकाला तो, पर मैं यहाँ नहीं नाचूंगी। उसकी बात सुनकर नायक चौंक उठा और बोला, हाँ, यह निस्संदेह ही राजनर्तकी है। अपने धंधे का मूल्य व गौरव जानने वाली कलाकार है। इसे और इसके साथ आए लोगों को सादर जंगल के उस पार पहुंचा दो। यूं उसने अपने अनुचरों को आज्ञा दी।